तो दोस्तो स्वागत आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में दोस्तो इस वीडियो में आपको भीन का जोड करना सिखाए जाएगा भीन का जोड जब दो भीनों को आपस में जोडना हो तो यह हमारा पहला कोशन है और हमारा दूसरा कोशन है जिसमें तीन भीनों को आपस मे क्या करना है जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे आसान तरीका क्या है न हम इस वीडियो में सीखेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके शामने कोई भी भीन का जोड़ हो दो भीनों को जोड़ना हो तीन भीनों को जोड़ना हो या फिर चार या फिर पांच हुआपास में जोड़ना हो अब काफी आसान तरीका से जोड़ पाएंगे में आपको काफी आसान से बत्यागें चोठी applies हमारा जो पहला question क्या है question क्या है question क्या है proset ये पत्यागते हों साथ और बाटा में क्या है साथ बटे दो क्या है तो ये साथ बटा दो जो है ना एक के भीन है जो कि भीन करूँ होता है पी बटा क्यूँ और ये जो है पी बटा क्यूँ गूरूप में है यानि बटा में तो ये जो है अमारा भीन है यानि पहले भीन में आपको जोड़ना है दूसरा भीन तीरे बटे है और हर कमान दो है ठीक उसी तरीका से इस में जोड़ना है जो हर संक्या निकालना होगा तो यहां पर देखे दो हैं निकालना होगा तो यहां पर देखेंगे न तो करना किहा धोलिक्तना है यहां से न्याइव के लिए कशन है तो उसको इस बाटायके नीचे यहां पर हम जो है चार को लिख देंगे अब देखे दू और चार के एलसीम हमारा चार हो गया अब यह करेंगे इसी दो से और इसी चार से बारी बारी से इस चार में भाग करेंगे इसी दो से और इसी चार से बारी बारी से चार में भाग करेंगे और जो भी भाग भल आएगा ना उसका गुना उपरल नमर में करके हम यहाँ पर लिखेंगे और फिर इसमें उपरल नमर में करके हम यहाँ पर लिखेंगे यानि करना क्या है सबसे पहले इस दो से भाग करना है चार में इनि दो का पाला पढ़ना है कि कितने बर में यह चार आता है अगर दो के पाला में चार जितने बर में आएगा ना वही हमारा भागफाल होगा तो देखिए दो एकम दो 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 निके चार इन्हें दो के पाला में दो बर पढ़ा तो चार हो गया तो दो के पाला दो बर पढ़ा ना तो वही दो हमारा भागफाल है और वोशी 2 से इस 2 के उपर ला जो नमर 7 ने इसमें गुना करना है तो जब 2 का गुना करेंगे 7 में न तो 2 सथी को हो जाएगा आपका 14 तो 14 जो है यहाँ पर आपको लिख देना है पलस है तो यहाँ पर लगाएंगे पलस आप़े कि फिर वही परकर्दर यहां पर भी इस ROB was करेंगे इंस निच अलोड फाल नबर में और जो भी भागवा लाईगा ना उसका गुणा इस अुपर Park में करakah मे यहाँ पर उपर में लिखेंगे तो जब चार से भागव करेंगे चार में इन二 करना देखिए चार का पड़ना है कि इतने वर में ये 4 आता है तो दखिए 4 एकम wasn't इन्ने 4 के पाड़ा हमने एक पर पढ़ा तो 4 हो गया इन्ने भाफ़हला एक हो गया तो उस एक का गूुना करेंगे ईस 4 के उपर 11 तो जब एक का गुणा चार में तो यहां में एक जोड़ेंगे ना वहाँ आपका दो होगा और बाटा में क्या है चार है तो बाटा में हम यह पर चाले ही देंगे और 27 बटे चार यह हो गया इस कोश्चन का फाइनल आंसर तो अब यह सेकेंड कोश्चन को सॉल्प करना सीखते हैं जो कि मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है इसमें एक दो तीन भीनों को बीच में क्या करना है जोड़ना है यह क्या है ब बाटा के ने प्रफिव इसको आंस बोलेंगे और बाटा के निचलनंडव हर है तो इस भीन का हर जो है तीन है मिरें का हर छो है और इस भीन का हर जो है दो है तो 3 चौन है charged जाएंगे दो के पाळा में दो एक बर देंगे समझ रहना अब देखें यहां पर तीन यहां पर तीन जो यहें तीन-क नेछे कोई बी नमर नहीं इसकेवल एक है तो ईको हम किसी बी शेंक यह मेंगो करने पर वह यहां से यहां से यहां से यहां तक एक लाइन केचेंगे और बीचू-बिच नीचे जो हमारा चोव आया है उसको बीचू-बिच नीचे में यहां पर लिखेंगे लिएक हमने अब देखें तीन चोव दो गया अब आगे क्या करेंकि के इसी 3 से जिसके इसे यहां करना है और जो भी भागफल आएगा उसका गुना इस हर संगय के उपरला ज़िके उपर में नमर आदा है तो तीन एकम तीन दुदी के छों नहीं तो वही दो हमारा भागफल है तो उसी दो का यानि उसी भागफल का गुणा इस तीन के उपर नमर 5 में करेंगे न तो दो पंज हो जाएगा आपका 10 तो आपको जो है 10 जो है न आपको यहाँ पर लिखे देना है पलस है तो पलस अब देखें फिर वही पर यहाँ पर इस इस साथ में करके हम यह आप लिखेंगे तो जब शो का पड़ा पढ़ना है कि कितने वर में छो आता है तो देखिए चो एकम छो यहाँ पर हमने एक वर पढ़ा तो यह यह भागफल हमारा एक हो गया तूसर एक का गुणा करेंगे इस च्छो के उपर नमर 7 में तो जब एक लगा, नमर की ने करता है तो यहाँ पर आपका साथ यह हो जाएगा है फ्रकार से निच भीनबर में और जो वाले नमर नमर में करें के हमिए यहां पर उपर लिखेंगे तो जब 2 श्बाकरें के 6 मेह न तो 2 का पढ़ा पढ़ी कितने वर में 6 आता है देखिए दो एकम दो, दो दो नी के चार, दो त्याएं के चोव, इन्हीं दो के पाड़ा हमने तीन बर पढ़ा तो ये चोव आ गया, तो वही तीन हमर भागफल है, तो उस तीन का गुणा करेंगे इस दो के उपर नमर नौ में, तो जब तीन का गुणा करेंगे नौ में तो तीन नमे हो जाएगा आपका यहां पर 27 तो 27 लिख देंगे अर दिकें सींपल्से करना करना कहा है दखिए दस में 7 जोडेंगे आपको हो जाएगा चछो तो बाठा है लिखेंगे छोब अब आँसे साथ में साथ उडेंगे तो चव्दा कई चार हरसीई वन सब्सकिटेए थे दो के लिए चवरषय दो पालिम यहीं और बटे में मीन यहीं आइपका अंसर जोगगा ना बाइस बटा रिट तीन होतों सटकिकीю ब्सक्राइब किया 22 23 और किसी तरीका से आप किसी भी कोषन को काफी आसान तरीका से सर्ब कर सकते हैं तो दोस्तो कोषें चाहे जो भी हो इने 3 մीनों को आप smiggs जोडना हो आप को तरीका यह उचरा कोषें करना हो जाहेए जो भी हो और इसी तरीका से आप किसी भी भी भीन को जोड़ सकते हैं तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा और पहली बराए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा ताकि आपको निव वीडियो का नोटिफिक्शन आपको मिलता रहे और आपकी जो भी मैथ की त्यारी है हमेशा चलती रहे और आपका मैथ काफी एस्ट्रॉंग हो जाए